अलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टो माई चैनल तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हो कि सब्जी की पॉली से घर पे ही गलब्स कैसे बनाए तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना शेयर करना कमेंट करके जरूर बताना और चैनल को सस्क्राइब जरूर करना तो पहले मैंने मैंने इसमें क्या क्या लिया यहां पर क्याची लिया है मोंबत्ती लिया है एक आगज लिया है एक पैन लिया है और सब्जी की पॉली लिया है तो पहले हम हाथ का स्केच बना लेंगे और इसकेच बनाते टाइम थोड़ा एक एक सेंटिमेटर का गैप देन के हैं फिट तरीके से अच्छे तरीके से आज तो मैंने यह स्केच बना लिया है मैं इसे काट लोगी और काटने के बाद मैं इसको पॉली पे रखके एक एक दो दो सेंटीमेटर की दूरी पर काट लोगी तो यह मैंने सबजी की पॉली लिया है पहले इसका नीचे का हिस्सा और उपके तुनों हैंडल काट देंगे यह मैंने काट दिया है और मैंने इसको अल लंबही की साइस में ले लिया मैंने नहींड में की चौड़ाई कम घिल ले लिया मैंने तो आम मैं सको काट लोंगी τις मूंब़त्ती जला लिया मैंने चाकु को गरम कर लिया है मैंने है पीछे आवाज आएगी तो इसे एकनौर करना क्योंकि मेरी मेरा बेबी जो है बहुत चिला रहा है परिशान कर रहे हैं तो इसको ऐसे करके चाकू को गरम करके इसके किनारे अच्छे से काट लोंगी मैं इसको और यह बहुत असानी से बन जाता है तो ज्यादा टाइम भी नह पानी लगानी पड़ेगी और अपना हाथ बचा कर करना तो यह देखिए ग्लब्स तैयार है मेरा मैं पैन के दिखाती हूँ आपको तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सस्क्राइब जरूर करना चैनल को सस्क्राइब करना तो थांक्यू फर वाचिंग वीडियो को पूरा देखना कर दो कर दो दो कर दो करता है